अस्सलाम वालेकुम welcome to let's cook with passion. आज मैं आपके साथ फ़िश फ्राई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इस तरह से आप फ़िश फ्राई को बनाकर खाएँ, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार आप इस तरह से फ़िश फ्राई बनाकर ज़रूर ट्राई करें और ये बहुत फ़ायदेमंद भी होती है। तो सर्दियों में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें एक बार। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम रोहू फ़िश का यूज़ किया है। आप बोनलेस फ़िश का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने बहुत अच्छे से धोकर और इसका पानी सुखा लिया स्ट्रेनर में रखकर। अब सबसे पहले हम इसे फ़र्स्ट मैरिनेशन में मैरिनेट करेंगे, जिसमें एक टेबल स्पून मैंने नींबू का रस लिया है। इससे इसकी जो भी स्मेल अगर रह गई होगी तो वो भी निकल जाएगी। वैसे तो मैंने इसे बहुत अच्छे से धोया है। अब इसमें एक टीस्पून नमक डाल देंगे। और एक टीस्पून इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे। इस तरह से आप दो बार इसको मैरिनेट करें तो इससे ये काफ़ी जूसी भी बनती है और इसमें जो स्मेल होती है फ़िश की वो भी काफ़ी निकल जाती है। तो अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ढककर। तो इस तरह से आप फ़िश फ्राई एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है ये। तो अब इसको ढककर मैं 10 मिनट के लिए साइड में रख रही हूँ। तब तक हम इसके सेकेंड मैरिनेशन का मसाला बना लेंगे। इसके लिए एक टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है। इसी में दो टेबल स्पून चावल का आटा भी डाल देंगे। आप चाहें तो कॉर्नफ्लावर या मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी को भी डाल देंगे क्रश करके। एक टीस्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर, एक टीस्पून इसमें भुने ज़ीरे का पाउडर भी डाल देंगे और एक टीस्पून इसमें धनिया पाउडर या फिर आप दरदरी पीस के भी धनिया को डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून इसमें गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। अब इन सभी मसालों को पहले हमें सूखा ही इस तरह से मिक्स कर लेना है अच्छे से। जब ये मिक्स हो जाएंगे तब हम इसमें पानी से इसका एक बैटर बना लेंगे गाढ़ा। तो अब ये मिक्स हो गया है तो मैं इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको घोल रही हूँ। गाढ़ा ही बैटर रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे ताकि फ़िश अच्छे से कोट हो जाए। अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। ये मैं पहले डालना भूल गई थी। आप कश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये कलर अच्छा आता है, या फिर आप इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा पानी डालेंगे, एक से दो टेबल स्पून, और इसको मिक्स कर लेंगे। एकदम गाढ़ा बैटर बनाना है, अगर आप इसे पतला कर देंगे तो ये फ़िश पे अच्छे से कोट नहीं होगा। अब मैंने इसमें एक टेबल स्पून हरा धनिया भी डाल दिया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है फ़िश में। और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे।
अब हमारी फ़िश को मैरिनेट किए हुए दस मिनट हो चुके हैं फ़र्स्ट मैरिनेशन में। तो अब हम इसमें जो हमने मैरिनेशन का मसाला बनाया है वो डालना है। उससे पहले मैं इसमें आधा टीस्पून क्रश करके अजवाइन भी डाल रही हूँ। तो अजवाइन को इस तरह से क्रश करके डालेंगे ताकि इसके फ्लेवर्स खुल जाएँ। और अब ये मसाला जो हमने तैयार किया है इसको इसमें डालकर और बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो इसे आप हाथों से ही मिक्स करें ताकि ये एक एक मछली के पीस पर अच्छे से कोट हो जाए। बहुत अच्छे से हमें इन सभी पीसेस पे इसे रब कर देना है ताकि अच्छे से ये मैरिनेट हो जाए। और इस मसाले को लगाकर हमें इसे कम से कम आधा घंटे के लिए मैरिनेट कर देना है। आप चाहें तो इसको आधा घंटे से ज़्यादा भी मैरिनेट कर सकते हैं। तब आप इसे फ्रिज में रखकर मैरिनेट करें। तो अब देखिए आधा घंटा हो चुका है, फ़िश हमारी अच्छे से मैरिनेट हो गई है। तो चलिए अब इसको फ्राई करना शुरू करते हैं। तो इसको फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ हाई फ्लेम पर तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल काफ़ी गर्म होना चाहिए क्योंकि हमें इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। क्योंकि मछली बहुत सॉफ्ट होती है तो वो बहुत जल्दी पक जाती है, इसलिए आप इसको हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें। क्योंकि आप इसको मीडियम या लो पे अगर फ्राई करेंगे तो इसका कोटिंग पूरी उतर जाएगी, तो इसलिए आप इसको हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें। और दो मिनट तक आप इसको बिल्कुल टच ना करें। दो मिनट बाद आप इसको पलटना शुरू करें जब ये थोड़ा सेट हो जाए, वरना इसका मसाला हट जाएगा। तो अब देखिए दो मिनट्स हो चुके हैं, तब मैं इसको पलट रही हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो अब देखिए ये फ्राई हो गई है। बस पाँच से छः मिनट लगते हैं इसको अच्छे से फ्राई होने में। तो इस तरह से इसे निकाल लेंगे छन्नी पर और थोड़ा सा तेल इसका निचोड़ कर और हम इसे प्लेट में रख देंगे। इसी तरह से हाई फ्लेम पर ही हमें इसका दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेना है और हमारी फ़िश फ्राई बिल्कुल रेडी हो जाती है। तो देखा आपने कितनी झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी इस तरह से एक बार फ़िश फ्राई बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये आपके दिमाग के लिए, आँखों और स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो आप इसे डाइट में फ़िश को ज़रूर शामिल करें। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और इसी तरह की और भी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को भी विज़िट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।